ख़बरे खेती के कारिकरम मा आप मन के स्वागा थे जै जोहार सबसे पहली आज के खेती के खास ख़बर करिला के चमन वराइटी भिंडी के सफल खेती करिशी के छेत्र मा हर्दम नवा नवा बदलाव आवत्री थे और ये बदलाव ला जान के किसानमन खेती करी तो उमाला बहुत फैदा होई जैदातर किसान मनहा पारंपरिक यंत्र आव विधी के प्रयोग करते एकड़ से स्रम आव समय पहुत लग जाते ये सबना ध्यान मरग के राजमन नवीन कृशी यंत्र योजना चलाय जाते ये योजना के अनुसार सबसे पहली ऐसे यंत्र जिकर उप्योग और उत्पादन ग्राम इस्धर्म हो उलख चिन्हित करके ग्राम के हिलोहारला प्रशिक्षित कराके बनवाय जाही ताकि उन्मत कृशी यंत्र के गाउन नहीं उपलग दिता हो और ग्राम इस्धर्म तयार ये यंत्रला सरली करन प्रक्रिया द्वारा देह, अनुदान या सहता कराय जाही संगे संग, क्रशी सेवा केंद्र और क्रशी यंत्र बेंग के स्थापना भी पुब्लिक, प्रावेक, पार्टनर्सिप या निजिक शेत्म करे जाही बेहतर तक्निक, फसल से संबंधित जानकारी ला जानके किसान मन खेती करी तो मनला अच्छा उत्पादन भी ली साथ भाजे मकेट के अत्रिक्त सुक्ष्म मकडी के भैंकर प्रकोप रिख थे, ये कीठ कई कद्दुवर्गी फसल मन के पत्ता के उपरी सता मनला चूस के सुख्खा कर दे थे, जेकर से पत्ती मुड के पीला हो जा थे, येकर से पोधार उजित भुरन नहीं मिले और फसल स्थ हो जाते, एक रोक थाम करेबर 20 किलोग्राम प्रती हेक्टियर के दर से सल्फर चून या डायकोफाल 185 इसे दो लिटर प्रती हेक्टियर पानी में घोल के प्रोग करना चाहिए, प्रकोपिक पत्तिला तोड के जला दे ये जमीन मगडा देना चाहिए, ये प्रकार ले देख भाल करे से सब्जी के पालन चमता बढ़ते अपनी मनाफ़ा प्राप्त होते, क्रिसी के मसनी करन ले बहुत स्वीधा होते, और एकर से समय, स्रम, अवलागत तीनों के बचत होते, ये नए टाइप का मशीन है रीपर बाइंडर, ये वाला, इसमें गेव और दान काट के बंडल बना के नीचे बाजू में साइड में डालता है, छे होस पार इंजिन पर चलता है, और एक घंटे में आदा एकर काम करता है, एक एकर काम दो घंटे में हो जाता है, जो आजकल लेबर के अर्चन जाती है, इसमें बंडल भी बान के साइड में डालता ही है, ये मश कर सकते ऐसान हे करेला के एक उन्नत किस्म चमन के जानकारी देवाथन ये किस्म के करेला हा बरसाद और नम समय में बने मात्रा में हो थे चिकने भुर भुरी मिट्टी में लगाये ले यह बने मात्रा में हो थे ये किस्म के करेला हा पतला लंबा और गहरा हरा रंग के हो थे फ सफलता अगर कोनों किसान हाँ नवा जानकारी की हिसाब से खेती किसानी करके सफलता प्राप्त करते तो ओखर सफलता से आउ किसान मल्ला घलो प्रेड़ना मिलते आजकर जादा तर किसान भाई मनहा पारंपरिक खेती के अलावा सबजी भाजी के खेती घलो करते अव पनार्थी के सितिगा मजबूत करते ऐसने ग्राम सिमगा के किसान सुरेज भईया हा अपन दू इकड के खेत मा भिंडी के खेती करता हुए जानकारे देवत उहर बता थे कि अपन उतपाद ला वहा बाजार मा बेच के लगभाग 22-25 जार रुपय तक क्यामदनी प्राप्ट कर लिही ओकर ये जादा उतपादन ला देख के दूसर किसान मन घलो प्रेड़ना लिवत हुआ है और उह मना उननत तरीका ले खेती करके अपन आर्थिक इस दितला सुधार सकत हुआ है आवाओ आप जानतान मौसम के हाल चाल मौसम इभाग लेंबिले जानकारी के अनुसार आज आस्मान मा बदली छाय रही बीज बीज मा पानी गिरे के भी आसंका है आज की अंक मा पसत के खेती संबंधी नवा नवा जानकारी लेके फेर मिलबो तब तक बर जै जोहार नमस्कार मंडी भाओ आओ आज जानबो हमरा परदेश के अलग-अलग मंडी मा धान फल और सबजीमन के का भाओ है आज सुरजपूर क्रिसी उपज मंडी मा धान के नियुनतम भाओ 1120 रुपया और अधिकतम 1440 रुपया प्रती क्विंटल आज कुस्मी क्रिसी उपज मंडी मा धान के नियुनतम भाओ 1105 रुपया और अधिकतम 1510 रुपया प्रती क्विंटल आज बैकुंठपूर क्रिसी उपज मंडी मा धान के नियुनतम भाव 1235 रुपया और अधिक्तम भाव 1615 रुपया प्रती क्यूंटल। अब बारी है मंडी समिक्षा के। अब बारी है मंडी समिक्षा के नियुनतम भाव 1615 रुपया प्रती क्यूंटल। अब मुला दो विदा फेर मिल वो तब तक बर जय जोहार। भाव 1615 रुपया प्रती क्यूंटल। अभी आने वाले 24 घंटों के दवरान 36 गड़ के अधिकांस जिलों में हलके से मध्यम बार्षा होने का पुरवा नुमान है। उसके पस्चात वर्षा की गतिविधियों में कुछ कमी आने का भी पुरवा नुमान है। तापमान अभी अधिकतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास और नियूनतम तापमान 17-18 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने का पुरवा नुमान है। आने वाले 4-5 दिनों के दवरान मौसम को देखते हुए किसान भाईयों को सला है कि अभी सरगुजा संभाग के कुछ इस्थानों को छोड़कर बिलासपूर, रायपूर और बस्तर संभाग के अधिकांस इस्थानों में परियाप्त वर्षा दर्ज की जा चुकी है। आने वाले दिनों में वर्षा की गतिविधियों में कमी आने की संभावना को देखते हुए किसान भाईयों को चला है कि खेतों में उप्यूक्त ओल आते ही खेतों की अच्छी तरह से जुताई करें और खरीब फसलों की बुआई जितनी जल्दी से जल्दी हो सके पूरा कर आने का प्रयास करें इस समय अभी ये भी ध्यान देने वाली बात है कि जो दल्हनी फसले हैं उनमें बीजोप्चार अवस्य करें साथ साथ राइजोबियम कल्चर से भी पांच ग्राम प्रति किलो बीजदर के हिसाब से अवस्य उपचारित करें जिससे कि जो दल्हनी फसल उनकी जड़ों में अधिक संख्या में गठाने बनेंगी और उनका उत्पादन अधिक मिलेगा धान फसल की जहां तक बात है तो धान फसल में स्वस्त बीजों के चुनाओं के लिए सत्रा परतिसत नमक घोल में बीज को पहले डुबा कर रखें और उपर तैरती हुई बीजों को निकाल कर अलग कर दें किसाम भाई आज ही अपने जिले की मजदी की भूमी परिक्षण प्रयोक्षाला में मिट्टी की जाज जरूर करवाए और मिट्टी में पोशक्तत्व, ममी वा पधी के विकास को देखते हुए केवल जरूरत के अनुसार ही पोशक्तत्व डाले और हाँ मिट्टी में गंध़ग जस्ता बोरोन जैसे सूक्ष पोशक्तत्वों का पता लगाना भी न भूले उर्वरक और जैविक खाद के सही उप्योग से भूमी का उपजावपन बनाए रखी इतादक्ता बढ़ाईं, खर्चा घटाईं और दहनूल्य विदेशी मुद्रा बचाने में भी सही योग दें और हाँ धीली गती से नाइट्रूजन उपलब्ध कराने वाले उर्वरकों जैसे मुझ मेपित यूरिया को प्राथ मिट्ता दें और यूरिया का पत्तों पर छिड़काव करें अरे वाह तू तो सचमुष समभ़दार हो गया रहे अब जानकारी के लिए संपर्क करें जिलाकिशी अधिकारी या किसान कॉल सेंटर अम्मा खाना देगो ना सबर कर गोलू अभी डाल नहीं गली है तो फिकर ना कर गोलू की अम्मा अब की बार अपनी दाल खुरुख गलेगी क्या मतलब जी अब की बार MFSM के तहट डाल की पैदावार को बढ़ाने के तरीकों को दिखाने के लिए डेश में एक हजार शेतर चुले गए हैं जिसमें हमारा अलाका भी आ गया है पर इसके हमें क्या फाइदा है हमें पांच एकल खेती के लिए खाद और कीट नाशक के अलावा बढ़िया बीजों की एक मीनी किट भी मिलेगी अरी भागवान सरकार में दलहन का समर्धन मुल्य भी खूब बहा दिया है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतिजाम कर लिया है इससे आंदरी बढ़ेगी और तो हमारा गोलो अच्छे स्टूल में जातर के कृशी वग्यानिक बनेगा हाँ क्या करें हाँ मैं ऐसे ही करूँ रहा अच्छा मैं जा रहा हूँ अच्छा जी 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 किसे बात कर रहे ते इतना हासस कर किसान कॉल सेंटर किसान कॉल सेंटर सुबा छे बजे से रात को दस बजे तक खुलता है रवी बार को भी हाँ भई साल के 365 दिन खुलता है और इतना फोन का बिल कौन भरेगा अरे किसान कॉल सेंटर की सेवा मुफ्त है पर तुम ये सब क्यों पूछ रही हो मैं तो कुछ और ही समझी थी किसान भाई क्रिशे समंदे समस्याओं का अपनी भाषा में तुरं समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी वी पॉन से राश्ट्री हेल्पलाइन नबर 180-180-155 एक परसन पर करें किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर अधिक जांकारी के लिए जिला भागवानी अधिकारी या राजे भागवाने निदेशक से संपर्ख करें राश्ट्री हेब भाखवानी मिशन जीवन समारे खुशना पहलाए कारे करम देखिया जम्मो संपर स्खवारी मनला जे जोहर किसान भायों हमाना आप मनला क्रिसी दर्शन के माद्यां से अब लाब कमावाथे ता आपो मन भीन्डी के खेती करो औलाब कमाओ भिंडी के खेती आधिनिक और बेग्यानिक डंग से किसी किये जाए आवो जानकारी लेवन अपने राज्य के हर किसान भाई से हम यही कहना चाहेंगे कि वे प्रयोग के तौर पर ही से ही अपने प्रक्षेत्र के एक छोटी से हिस्से में भिंडी की फसल लेकर देखे लाब होने पर ही उसे व्यापक और व्यापारिक पैमाने पर करें हम शर्तिया तोर पर यह कह सकते हैं कि यदि भिंडी की फसल को वेग्यानिक रिष्टिकोंट के साथ लिया जाता है तो लाब निश्चित है भिंडी की फसल लेने से पहले हमें भूमी की प्रकार और प्रक्षित्र की तयारी पर भी एक नजर डाल लेना चाहिए भिंडी के लिए जीवांश पदार्थ युक्त उचित जल निकास वाली दोमट भूमी ही सर्वुत्तम होती है 6-6.8 pH मानवाली भूमी भिंडी की खेती के लिए उप्युक्त रहती है पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हलसे की जानी चाहिए फिर उसके बाद 2-3 बार हैरो चलाना चाहिए भिंडी की फसल के लिए पंक्तियों और पौधों में क्रमशह 45 सेंटिमीटर की दूरी रखना चाहिए और साथ ही फसल को खर्पतवारों से बचाय रखना भी भिंडी उत्पादत किसान का धर्ब होना चाहिए खर्पतवारों से फसल की रक्षा के लिए उचित निदाई की आवशक्ता होती है साथे खर्पतवारों की रोक्थाम के लिए खर्पतवार नाशी दवाईयों का उप्योग भी किया जा सकता है किसान भाईयों भिंडी के खेते में जल प्रबंदर के जानकारी होना भी अबड़ जरूर है पानी कप-कप आव कद का मात्रा में सिचाई किये जाए आवव जानकारी लेवन बहुत अधिक वर्षा का हुना या पानी का जमा हो जाना भिंडी की फसल के लिए उचित नहीं होता इसलिए किसान भाईयों को हम इस बात के लिए आगाह करते हैं कि भिंडी के खेतों से पानी निकासी की बहतर व्यवस्था रखे हमारे राज्य की बहुत से किसान अपने संसाधनों के प्रयोग से ऐसी विवस्था बना कर रखे हुई है सिचाई के लिए ड्रिपेरिगीशन या सिचाई की टपक पद्धती को भी प्रयोग मिलाया जा सकता है किसान भायो भिंडी के खेती मा खात प्रबंधन के जानकारी भी होना अब बड़ जरूरी है खात कब-कब और कटका मातर में डाला जाए आवो जानकारी लेवन भिंडी की फसल के लिए उप्युक्त खात प्रबंधन भी होना चाहिए अपनी जागरुपता का परिचय देकर भिंडी उत्पदक किसान इससे अपनी फसल को कीटों और रोगों से मुक्त रख सकते हैं भिंडी की फसल के लिए उर्वरक प्रबंधन भी हमारे राज्य के किसानों को भली भाती जानना चाहिए चोकि भिंडी के मिलने का मौसम बहुत लंबा होता है इसलिए इसकी फसल में नियमित रूप से भिंडिया लेने के लिए काफी और उचित मात्रा में खात और उर्वरक देना चाहिए भिंडी के लिए भूमी तयार करते समय प्रती हेक्टेर लगभग आधा गाड़ी गोबर की खार और 40 किलो नेटरजन, 20 किलोग्राम फास्विट और 20 किलोग्राम पोटाश डाला जाना चाहिए हमारे राज में नई विचारधारा के बहुत से किसान भाई वैज्यानिक विधी से ही भिंडी की फसल ले रहे हैं किसान भाई भिंडी के खेती मां रोग राई लगे के भी डर रहे थे ये रोग का हरे एकर से किसे बचाय कीज़े आवाव जानकारी लेवन हम अपने राज के उन किसानों को सावधान करना चाहेंगे जो स्थानिय किस्म की भिंडियां उग जा रहे हैं इससे न सिर्फ पैदावार ही कम होती है बलकि स्थानी भिंडियों में कीरों का प्रपोपी ज्यादा होता है इसलिए उन किसानों को हम ये सलाह देना चाहेंगे कि अच्छी पैदावार के लिए केवल उन्नत किस्मों को ही उगाएं कुछ कीट और रोग होते हैं जो भिंडी की फसल के लिए अतिनुकसान देह साबित होते हैं जेसिट एक हरे रंग का छोटा सा कीट होता है जो पत्तियों का रस चूसता है जिससे पत्तियों का रंग पीला पड़ जाता है और पत्तियां उपर की ओर मुड जाती हैं इन कीटों से बचाओ के लिए किशी वैज्यानिकों और विशिशग्यों की सलाह पर लिये जाने वाला रसायन इस प्रकार है 1400 मिलिलीटर मेलथियान, 50 इसी को 875 लीटर पानी में खोल कर उसका छिड़काओ किया जाने पर इन कीटों से बचा जा सकता है भिंडी का तना छिदक कीट भिंडी के तनों में प्रविश कर जाता है जिससे की इसके तने खोखले हो जाते हैं इसकी रोगथाम के लिए एंडरिन का छिड़काओ किया जाना अनसंशित होता है अब आईए जाने की भिंडी के पौधे किन किन रोगों के द्वारा सताय जाते हैं और उनके बचाओ क्या है पीत शिरा मोजेक ये भिंडी का सबसे भ्यानक रोग है ये रोग विशाणों के द्वारा फैलता है इस रोग के कूप्रभाओं से भिंडी की पत्तियां पीली पड़ जाती हैं और फल बेडॉल और कठोर हो जाते हैं जिसकी वजह से जाहिर है कि उतपाद का बाजार प्रभावित होता है और नतीजितन उस भिंडी का उतपादक किसान नुकसान उठाता है इस रोग से रोग थाम के लिए सबसे सस्ता और सरल उपाए तो ये है कि हम उस रोगी पौधे को ही उखाड़ कर जला कर नश्ट कर दें या फिर फसल पर दश्मलव एक पांच प्रतिशत मेलाथियान या पचास इसी का छिड़काओं करें साथ ही कोशिश तो ये होनी चाहिए कि फसल को खर्पतवारों से दुर रखा जाए या फिर रोग रोधी जातियां ही लगाई जाए जिससे की इस रोग का खत्रा कम से कम हो सके इसके अलावा भिंड़ी की फसल में एक और जानलेवा रोग पाया जाता है जिसे हम चुर्णी फपुंदी रोग कहते हैं ये एक विशेश प्रकार का फपुंद जनित रोग होता है इस रोग में पौधों की पत्तियों की नीचली सतह पर सफेद चुर्ण जैसा पदार्थ जमा हो जाता है और पत्तियां गीली होकर नीची गिरने लगती है इसकी रोग थाम के लिए 25 किलोग्राम गंधक के चुर् और काउ किया जाना चाहिए अगर वक्त रहते भिंडी उत्पादक किसान इतनी सावधानी रख सकते हैं तो फिर ये तय है कि उन्हें भिंडी की फसल से केवल लाव ही होगा 36 गड़ के प्रक्षेत्रों में यहां की शाक वाटिकाओं में अब भिंडी का मिल जाना एक आम बात हो गई है क्योंकि अब हमारे राजगे बहुत से किसानों ने भिंडी के व्यपारिक महत्त को जान लिया है भिंडी उत्पादक किसानों की बढ़ती संख्या 36 गड़ की उरवरा भूमी का एक तरह सी सम्मान है जो हर तरह की फसलों के लिए उप्योगत है भिंडी की बढ़ी हुई मांग ही भिंडी उत्पादक किसानों को धनवान बनाने का काम कर रही है समय के साथ भिंडी की उप्योगिता भी बड़ी है और यही बड़ी हुई उप्योगिता भिंडी को और भी कीमती बना रही है सबजी के रूप में जानी पहचानी जाने वाले भिंडी और भी बहुत से काम आती है बन पहरी में राजा तितुर भोलेगा तितुर भोले वो बन पहरी मारानी तितुर भोलेवो तितुर भोले तितुर भोले तितुर भोलेवो बन पहरी मारानी तितुर भोलेवो तितुर भोले तितुर भोलेवो बन पहरी मारानी तितुर भोलेवो बन पहरी मारानी तितुर भोलेवो बन डोंगरी मा तेंदू चार खाबो गुईयारे, बैहा मा बैहा जो रे बुले आबो ना बन डोंगरी मा तेंदू चार खाबो गुईयारे, बैहा जो रे बुले आबेना ओरी ओरी सरै फुले साजा केरवार, साजा केरवार, राजा साजा केरवार देबे रानी करिले करार, करिले करार, रानी करिले करार ओरी ओरी सरै फुले साजा केरवार, साजा केरवार, राजा साजा केरवार दगा जने दे बे रानी करे ले करार, करे ले करार, रानी करे ले करार बन डोंगरी मा तेंदू चार खाबो गुयारे, बैहा मा बैहा जो रे बुले आपो ना बन डोंगरी मा तेंदू चार खाबो गुयारे, बैहा मा बैहा जो रे बुले आपो ना बन डोंगरी मा तेंदू चार खाबो गुयारे, बैहा मा बैहा जो रे बुले आपो ना किसान भाईयो अब जाए के वेरा होगे, अब या अंकमा नवा नवा जानकार एक साथ फेरू पस्तित होगो, तब तक बर दो विदा जै जोहर